मार्वल यूनिवर्स वूलवरिन से सभी के पसंदीदा रगड सुपर हीरो को सिलवर स्क्रीन पर आये लगभग 5 साल हो चुके हैं। लेकिन इंतजार जल्द ही खत्म हो जाएगा क्योंकि ह्यूग जैक्मेंड डेड़पूल के तीसरे भाग में वूलवरिन के रूप में वापसी करने के लिए तैयार है। फिल्म के मुख्य अभिनेता रयान रेनोल्स ने बुधवार को खुलासा किया कि हॉलिवुड स्टार क्यूग जैक्मेंड डेड़पूल तीन फीट में लोगान उर्फ बूलवरिन के रूप में लौट रहे हैं। जो 2024 में सिनेमा घ्रों में रिलीज होगी। रेनोल्स तब कहते हैं कि उनके पास डेड़पूल तीन फीट को फ्रैंचाइजी की पिछली दो फिल्मों से अलग बनाने का एक विचार था। इस समय हम देखते हैं कि जैकमैन प्रश्ठभूमी में पूरे कमरे में घूम रहा है क्योंकि रेनोल्स पूछता है अरे यूग आप एक बार वूलवरिन खेलना चाहते हैं। जैकमैन अभी भी लापरवाही से दूर जा रहा है। अपने विशिष्ट गैर परेशान स्वर में जवाब देता है। हाँ, जरूर। रयान जैकमैन के वूलवरिन के रूप में लौटने की खबर निश्चित रूप से पुरानी यादे वापस लाएगी क्योंकि अभिनेता ने 2016 की फिल्म लोगन के साथ चरित्र, एक्समेन के आखिरी चरित्र को भावनात्मक रूप से अलविदा कहने से पहले 17 साल तक स्क्रीन पर ततिष्ठिक भूमी का निभाई है